आपके लिस्ट में कौन से शेयर हैं आज? अब कही न कहीं 20-day moving average के नीचे टेड कर रहा था अब कहीं 20-day moving average के ऊपर है और कल हमने देखा विछ वॉल्यूम उसने 50-day moving average को भी रिटेस्ट की है और जिस तरह से इंट्र रेचार्स हम देख रहे हैं तो महां पे भी एक rounding bottom pattern हमें ABB के ऊपर देखने को मिल चाहिए तो कहीं न कहीं ABB हम long कर सकते हैं 4200 के आसपास की closing जी हम long करके जाएंगे 42-60 तक के हमारे target रहेंगे और 41-80 as a stop loss हम ABB में endgame करेंगे दूसरा जो stock है वो MBF से इससे है canfin home अगर आप देखो कि तो काफी अर्से से एक range के अंदर चल रहा था ऊपर में आप देखो कि तो 770 का उसका resistance था नीचे में आप देखो कि तो 750-760 का उसका support था तो यह 10-20 रूपे की range में काफी time से सब्सक्राइब हो रहा है लास्ट दू दिन से देख रहा है कि पंटिंस की स्टॉप 770 के ऊपर close दे रहा है साथ ताथ उसको सभी इंपर्टन होई इसका cluster resistance था उसके ऊपर भी अब धेगे इंटर धेशास के ओपर यहां पे वी a crowning bottom pattern हम देख रहे हैं तो कहीं नहीं कि कैंफिन हो भी तयार हुरह है आद सिक रहे तो के लिए तो केंफिनों 775 के आसपास की क्लूसिंगी हम लॉंग दर के जाएंगे सेवन डबल नाइम का हमारा टार्गेट रहेगा इन 764 हम मेंटिन करेंगे तो एबीबी और केंफिनों आज के लिए हमारे दो बाइकॉल प्लाएंगे तरफ से एबीबी है और केंफिनोंस मेंसे एबीबी ज्यादा अच्छा है अगर आप देखेंगे यह ना कि कल ठीक था बलकि पर्सों भी ठीक था किरन कल हम इसको डिशियर को लेना चाहते थे वर्ट किसी वज़से हम इसके वालिम वालिम को चेक करके हम नहीं लिया लेकिन कल क्लोजिंग भी ठीक मिली आज आप इसको नोटिस करवा रहे हैं अच्छा पॉइंट है यह 4260 आपका टारगेट है 4180 केक्सटाप्र से केंफिनोंस रुकावाश यह रहे हैं वाट उमीद करते हैं कि आपके बोलने के बाद थोड़ा चलने लग जाएगा विशाली पारिक औ आप शादी के बाद आज पहली बार लगता मारसा शो कर रहे हैं आयूश ठीक है ना थैंक्यू गुड मॉर्ण और यू काभी अच्छी फिलिंग है मैंने एक बार पहले क्या था तब आप से नहीं मिल पाएथ आपकी बिर्दे का सब्सक्राइब आप नहीं तो सब्सक्राइब हैं चले कोई बात नहीं तो आज हम एक्सेंजिस कर लेंगे अपनी विशिस और आफ लाइन करेंगे लेकिन इसे विशाली पारिक भी हमार साथ है उन से जड़ा उनकी ट्रेडिंग कॉल्स पता कर लेते हैं फिर आपके पास आते आयूश और आपके जड़ा ट्रेडिंग कॉल्स भी लेते हैं विशाली गुड मॉनिंग आपके आज की ट्रेडिंग कॉल् से तुड़ा बाल्यू करना किरे स्वीन स्टॲ्स करें है सरह एक यारी sto तो यह stock में recommend करूंगी for a target of 90 to 92 level and stop loss is 80. All right, तो metal space से आपने दोनों stocks लिया हैं, कल metal stocks में एक अच्छा surge भी था, dollar index थोड़ा सा cool off हुआ है, और ठीक है, ये दो stocks विश्वाली की तरफ से, आयुश से भी समय लेते हैं, आयुश, morning and many many congratulations, मताये आज, आपके trading ideas क्या होंगे, thank you, good morning all of you, मेरी याँ से दो भाइकाल होंगे, बस्ट होगा मेरा टाटा चेमिकल्स की बात करें, तो stock ने बहुत ही अच्छा है, अपना inside candle का stock में break out दिया है, मत्री चार्ट में बात करें तो अपने stock से support ने reversal point देखा है, प्लस intraday में इसने cluster resistance का break out दिया है, तो Tata chemical को मुझे लगता है, यहां से मैं buy काना चाहिए for a target of 1010, यहां पर चॉपका stop loss बंद के आएगा support point का हो 954 का होगा, second stop होगा मेरा Dalmya भारत, Dalmya भारत में interesting data यह बन के आ रहा है, इसने अपने trend line का support लिया है और वहां से उसने उसको retest करके आपस reversal दिखा है, प्लस अपने 200-day moving average का support लिए stock ने उपर की तरफ मूफ किया है, और एक RSI में positive crossover हमें देखने मिला है, तो हमें Dalmya भारत को यहां से बाइर करना चाहिए और टागर हो 20-40, यहां पर जो हमारा stop loss होगा वो 20-40 का होगा, बताए याँ जब सारा setup हमने जो समझा इंडेक्स का, उसमें आप आज पर कैसे करेंगे ट्वीट, अगर फ्लाट खुलता है बाजार, तो क्या खरिदारी के मौके ढूंडने चाहिए? Good morning to all. Yes, basically marketer, अभी का जो हम marketer दिखते हैं, तो एक आपका एक internal factor होता है, दूसरा एक आपका actional factor होता है, तो market के internal factor को अभी हम देख रहे हैं, और अभी का जो market है, it is in a kind of the macro link, जिस अभी का जो मार्केट में, एक्विटी मार्केट में, बॉंड्स मार्केट में जिस तरह से development हुई है, प्रूड और स्कूल उफ हुआ है, तो इसके वजए से market में upside momentum आया हुआ है, market एक अच्छे positive momentum में तो है, लेकिन 19,400 एक mild resistance level है, लेकिन ultimate resistance इसका 19,500 का बनता है, तो market internally weak है, लेकिन external factors से अभी market में अच्छा सा है momentum चल रहा है, तो market का मैं यहां पर next business जो resistance देख रहा हूँ, वो 19,500 के यहां पर आता है, और very short term, क्योंकि अभी तब कोई reversal sign मुझे देखने नहीं मिला आए, तो underlying tone में में market का positive रखता हूँ, with a very short term trailing stop loss at 19,300, जो के कल के दिन का low बना था, दो बार market में test कर पे उपर में move किया हूँ था, तो market का यह broader assessment है, और stock specific में अगर यहां पर बात करता हूँ, तो small cap stocks ने काफी अच्छा perform किया, और within the small cap also small cap 50 जो है, वहां पर हमें अच्छी का से एक बरुतरी देखने मिली है, तो मेरा एक पहला pick small cap से ही रहेगा, that is Bika जी, Bika जी एक rounding pattern का breakout दिया हुआ हुआ है, retest किया हुआ हुआ है वहां से हमें side momentum देखने मिला हुआ है, तो 498 का level है अभी तो यहां से बाहर बनता है, 490 का stop loss है और 520 का हमारा target दिखने मिलेगा, तो यह काफी short term call है, दूसरा जो मेरा pick रहेगा वह थोड़ा सा defensive होगा, क्योंकि market अल्रेडी काफी अचा चल चुका है, और normally हमने दिखा है कि market जब यह extend हो जाता है, जो back seat पे जो stocks होते हैं और back seat पे जो sectors होते हैं, लाकिन फार्मा जो एक defensive play करते हैं, तो यहां पे मुझे alkem करके stock है identify करता हूं, alkem की listing 2016 से होई थी, 2016 से लिएके 2030 तक इस stock में 6-7 बड़े-बड़े correction आया है, every correction was 30-35% की range में था, तो फिलाल का भी जो correction आया था वो भी 30-35% का correction आ गया है, stock ने काफी width का यहां पे base बनाया हुआ है और हमें यहां पे breakout देखने मिल रहा है, तो यहां भी भी मेरा एक buy का view रहेगा 30830 की level से, 3750 का stop loss रहेगा और उपर में 40-4050 का upside potential हमें देखने मिल सकती है, जी.